पस्ट रहुल राम राम खमा गणी मैं लोके सर्मा राज के आदर्स उच्छ मादमिक विद्धाले रजवास सेर्शिंग ब्लोक लवान जिला दोसा इस्टेट राजस्तान से आपका को सबको नमस्कार करता हूं मैं आज मेरी थीमती इनोवेशन में मेरी थीमती बैड रेस्टोरेंट एंड पक्षी फोर बीएच के फ्लेट्स हमारे अक्सर आज के वर्तमान परिपेक्स में जिस तरीके से पक्षियों की बहुत से जातिया विलूप्त होती जा रही है तो शिक्षा में एक उद्देश से ब में यह कार्य प्रोजेक्ट शुरू किया इसमें मेरे माग दर्सक और सहयोगी के रूप में मेरे आदर्स हमारे फ्रिंसिपल सर्थ स्रीमान सिव संकर जी परजापती रहे और हमारे लिए यह सुनेरा आउसर है कि अब तक हमने हमारा इनोवेशन जो एक ब्लोक लेबल और ड हमारे नवाचार को हमारे इनोवेशन को नेशनल लेबल पर और आज पूरे भारत में फैलाने के लिए आपने जो किया उसके लिए मैं करतग्य हूं यह सुरुआत तब हुई जब हमने पक्षियों की कंडिशन और जैसे वहां गाओं के का माउल देखा तो वहां पर पिर हम हमने बच्चों में इन पक्षियों के प्रति दया के भाव और नेतिक विचार डालने के उद्देश से हमने यह प्लान किया और उसके बाद हमने इसके लिए आवशक समस्त सामगरियों का जो वेस्ट मटेरियल होता है कचरे से करिस्मा की थीम पर हमने जो होस्पिटिल्स व परकार की चीजे सामाने रूप से दी जाती है बोजन पानी आराम और मनुरंजन तो बोजन के आदार पे हमने वहां सब्दी के लिए स्वरूची भोज के अंतरकत सब्दी पक्षियों के लिए हमने विभिन परकार के रोटी चावल रितुपल जवार बाजरा गें चावल इन सब के अलग-अलग कॉलम बना रखे हैं और सबी में नियमित रूप से हमारे विद्धाले की चातर चातर आएं आके जिनको ये कर्तब बेक दिया गया है तो वो नियमित रूप से आके रूंके नियमित देखबाल साप सपाई और उनमें चुगा डालने का कारे करते हैं हिसी पानिके लिए उसी पे साथ अमैग सब्सक्राइब परिणेखबा रखें जिसमें पिद्यार्थी नियमित रूप से अपने कारे को करते हैं रेस्ट के लिए वेस्ट मटेरियल से हमने जूतों के डिबे वगएरा होते हैं उनसे हमने अच्छे घर बना रखे हैं अभी कुछी दिनों पहले हमारे दो गरों में तो पक्षियों ने दो कबुत्रों ने अपने अंडे भी दिये ते और हमारे लिए बड़े गोरव की बात रही फिर मनुरंजन के आदार पर हम देखे तो मनुरंजन के लिए हमने इसी में एक पॉंड बनाया एक तालाब और तालाब के अंदर हमने उसमें जो डेली ने मितरूब से ताकि उसमें हशी ठीटोली कर सके चोटे-चोटे जीव पक्सी और एक जूले का भी प्रोजेक्ट जो हमारी और हमारा सपना है कि यह प्रोजेक्ट पूरे नेशनल लेबल पर इस तरीके से इंपलाई हो कि सबी लोग इनके जीवों के प्रतिदया के भाव सब में विक्सित हो और सबी ल आप लोगों ने हमारे लिए हमें एक प्लेटफोर्म दिया जो हमारी जो छोटे-छोटे इनोवेशन्स थे जिने हम डेली इंपलाई करते थे उनको यहां पर नेशनल लेबल तक पहुंचाया और जैसे यहां के ब्यवस्ता है और जैसे यहां का वो है तो उससे हमें ही होता है कि आगामी कुछ समय बाद यह हमारे इनोवेशन्स है वो पूरे भारत में सफल होंगे धन्यवाद